studyiq ias, अब तैयारी हुई affordable।
Quadrilateral security dialogue, quad जिसे कहते हैं, ये चार देशों का एक ग्रुप है जिसमें इंडिया, यूएस, जापान और ऑस्ट्रेलिया आते हैं। इनके द्वारा अब हर साल मालाबार एक्सरसाइज कंडक्ट कराई जाती है। पहली बार मालाबार एक्सरसाइज एक बायलैटरल एक्सरसाइज के तौर पे शुरू हुई थी 1992 में इंडिया और यूएस के बीच में, जहां पर इन दोनों देशों की नेवीज मिलकर वॉर एक्सरसाइज करते थे, वॉर गेम्स करते थे, ताकि प्रैक्टिस कर सके और अपनी नेवीज को रेडी कंडीशन में रख सके। पर बाद में बाकी देशों की नेवीज भी इसमें शामिल होने लगी, जिसमें फिलहाल जापान की नेवी 2007 के बाद से और ऑस्ट्रेलिया की नेवी 2014 के बाद से इसमें शामिल हो रही है। और हर साल ये एक्सरसाइज, ये वॉर गेम होता है। अब इस साल भी हो रहा था, बट कुछ सोर्सेस से पता चला, ऑस्ट्रेलिया के मीडिया चैनल्स के थ्रू, ऑस्ट्रेलियन ब्रॉडकास्ट कंपनी के थ्रू पता चला कि चाइना अपनी कई सौ सैटेलाइट्स का इस्तेमाल कर रहा है ताकि वो इंटेलिजेंस गैदरिंग कर सके, जासूसी कर सके इन मिलिट्री ड्रिल्स के ऊपर। ऐसा क्यों? चाइना को क्या प्रॉब्लम है? चाइना को क्वाड से प्रॉब्लम है। क्वाड क्या है? वो चार देशों का एक ग्रुप है जो चाइना की बढ़ती हुई अग्रेसिव ग्रोथ को काउंटर करने के लिए बनाया गया है। क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग इस ग्रुप का नाम है। और जानबूझकर चाइना चाहता है कि इस क्वाड की पोजीशन को वीक करना, क्वाड चाहता है कि चाइना को काउंटर करे, इसीलिए चाइना कोशिश कर रहा है इंटेलिजेंस गैदरिंग की, इसीलिए जानकारी इकट्ठी करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि ये चारों इंडो पैसिफिक नेशंस, मतलब जो कि इंडियन ओशन या पैसिफिक ओशन में आते हैं चारों देश, ये सबसे बड़े कंटेंडर हैं चाइना की पावर को बढ़ने से रोकने के लिए। चाइना ने बार बार क्रिटिसाइज किया है मालाबार एक्सरसाइज को भी और इन चारों ग्रुप्स की पार्टनरशिप को भी। The drills are frequently viewed as a collective reaction by Quad nations, कि जानबूझ के रिएक्शनरी प्रतिक्रियावादी सोच है, इससे कुछ कंस्ट्रक्टिव नहीं क्रिएट होगा, ऐसा चाइना कहती है। इंडिया के द्वारा कहा जाता है कि हमारे इस Indian Pacific region, Indian Ocean region को स्टेबिलिटी और सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हैं ये वॉर गेम्स, और हमारी नेवीज को भी आपस में वॉर रेडी कंडीशन में बनाए रखने की कोशिश करते हैं। तो चाइना के कई सारे कंसर्न्स हैं, कई सारी प्रॉब्लम्स हैं। अभी फिलहाल 31st Malabar multinational exercise होने जा रही है। ऑस्ट्रेलियन ब्रॉडकास्ट कॉरपोरेशन के द्वारा कहा जा रहा है कि चाइना काफी सारी सैटेलाइट्स का, अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट्स का इस्तेमाल कर रहा है, जो उसकी लो अर्थ ऑर्बिट में, लो अर्थ ऑर्बिट क्या होती है? वो ऑर्बिट जो कि अर्थ से 400 किलोमीटर की ऊंचाई पर है, जहां पे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन भी है, इतनी ऊंचाई पर अपनी सैटेलाइट्स को प्लेस कर रखा है और वो बार बार यहां से चक्कर काट रहे हैं इस रीजन के ऊपर जहां पे मालाबार एक्सरसाइज हो रही है, बार बार यहां पर चक्कर काट रहे हैं। और इस वजह से हम इस बात से आघात हैं कि चाइना अपनी सैटेलाइट्स का इस्तेमाल कर रहा है।
अगर हम ऑस्ट्रेलियन ब्रॉडकास्ट कॉर्पोरेशन की बात माने तो वो ये कह रहे हैं कि जो स्पेस डेटा हमें दिख रहा है उससे ये पता चल रहा है कि बीजिंग सर्वेलेंस एक्सरसाइज करने की कोशिश कर रहा है। अभी फिलहाल मालाबार एक्सरसाइज के साथ एक्सरसाइज तलिस्मान सेबर भी किया जा रहा है, उसके ऊपर भी इन्होंने जासूसी करने की कोशिश करी है। जुलाई के महीने की बात है, रिपोर्ट से हमें पता चलता है, क्योंकि हम जो अर्थ ऑब्जर्वेशन सिस्टम, जो स्पेस सिस्टम है, ऑस्ट्रेलिया की एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसके माध्यम से इंफॉर्मेशन प्राप्त कर पा रहे हैं, जिससे पता चला कि 3 Chinese geo stationary orbit satellites low earth orbit में घूम रही है। अपने आप को उन्होंने ऐसे स्ट्रेटेजिकली पोजीशन किया है कि वो तलिस्मान सेबर वॉर गेम्स और मालाबार एक्सरसाइज के ऊपर नजर रख सके। तो इसी वजह से ऑस्ट्रेलियन मीडिया के द्वारा यह कहा जा रहा है कि चाइना अपनी सैटेलाइट्स को, और सैटेलाइट्स का नाम तक बताया गया, चाइना की शीयान सैटेलाइट, शीयान सैटेलाइट का इस्तेमाल कर रहा है चाइनीज गवर्नमेंट ताकि जासूसी कर सके। अब इसमें चाइना का क्या फायदा? चाइना जानता है कि इंडिया क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग के द्वारा एक ओपोनेंट के तौर पे बनाया जा रहा है चाइना के। हमारी लार्जेस्ट पॉपुलेशन है, we are one of the fastest growing GDP, we are the fastest growing economies in the world. जहां पे चाइना की अर्थव्यवस्था नीचे की ओर जा रही है, हमारी अर्थव्यवस्था ग्रो कर रही है। तो कहीं ना कहीं ये देश चाहते हैं कि इंडिया एक ऑपोजिशन, एक राइवल बनकर तैयार हो जाए चाइना का। इसीलिए चाइना अपना शियान और शीजियान सैटेलाइट्स को यूज कर रहा है जासूसी करने के लिए, डेटा इकट्ठा करने के लिए, सर्वेलेंस करने के लिए। ऐसा ऑस्ट्रेलिया की कंपनीज के द्वारा, ऑस्ट्रेलिया की मीडिया के द्वारा रिपोर्ट किया गया है कि 300 से ज्यादा सैटेलाइट्स को ग्राउंड बेस्ड एक्टिविटीज के लिए यहां पर लगाया गया था, ग्राउंड रिसर्च के लिए लगाया गया था, और 3000 बार इन सैटेलाइट्स ने चक्कर काटा है मालाबार एक्सरसाइज पर जासूसी करने के लिए। अब चाइना की लो अर्थ ऑर्बिट में काफी अच्छी प्रेजेंस है, जासूसी करने के लिए भी यूज किया जाता है, वेदर मैपिंग के लिए यूज किया जाता है। जैसे एक एग्जांपल देता हूं, कुछ समय पहले अमेरिका के अंदर ऐसी न्यूज आई कि चाइना के हाई एल्टीट्यूड स्पेस बलून का इस्तेमाल किया जा रहा है ऊंचाई पर प्लेस करके जासूसी करने के लिए, और अमेरिका ने उसको शॉट डाउन भी किया, उसको गिराया भी। चाइना के द्वारा कहा जा रहा था कि ये हम जासूसी करने के लिए नहीं, ये तो वेदर मैपिंग करने के लिए यूज कर रहे थे। इसके बाद कई सारी रिपोर्ट्स आई कि ऐसे ही high altitude balloon Andaman Nicobar islands के पास भी देखे गए हैं। इसी साल जनवरी 2022 की खबर है। तो यही बात शो करती है कि चाइना बार बार सर्वेलेंस और जासूसी करता है बाकी देशों के ऊपर। यूएस और रशिया भी ऐसे कर चुके हैं कई बार, कई मौकों पे दूसरे देश की मिलिट्रीज के ऊपर जासूसी करने के लिए। इनफैक्ट जो भी आज एक बड़ी स्पेस पावर है वो अपने सैटेलाइट्स का इस्तेमाल करके इस तरीके से जासूसी बहुत बहुत आसान तरीके से कर सकता है। और चाइना तो खुद को एक बहुत सब्सटैंशियल पावर मानता है, चाइना तो यूएस से भी खुद को बड़ा मानता है कि हम ज्यादा, हमारी ऐसी पोजीशन है आज के टाइम में that we are a bigger country, हम स्पेस रेस में भी आगे निकलेंगे, हम हर तरीके से आगे निकलेंगे, इसलिए आउट ऑफ जेलसी चाइना ऐसा कर रहा है।
तो space is a very important domain nowadays. मैं तो कहूंगा ग्लोबल वॉरफेयर जो है वो अगला स्पेस में हो सकता है, फाइटिंग ऑपरेशंस अगले स्पेस में हो सकते हैं। जिस हिसाब से स्पेस टेक्नोलॉजी का एक्सपोनेंशियल ग्रोथ हम देख रहे हैं, इंटेलिजेंस गैदरिंग, इंफॉर्मेशन इकट्ठा करने के लिए तो इस्तेमाल किया ही जाता है। जैसे जैसे देश अपनी कैपेबिलिटी, अपने इक्विपमेंट्स, अपने उपकरणों को बेहतर करते जा रहे हैं, वो स्पेस का इस्तेमाल और आसान तरीके से कर पा रहे हैं, specially the low earth orbits, अपने अलग अलग सैटेलाइट्स और सैटेलाइट्स के कॉन्स्टलेशन को छोड़कर, ताकि फ्यूचर स्पेस वॉरफेयर के लिए वो तैयार हो सके और इंटेलिजेंस गैदरिंग, रिकॉनेसेंस, जासूसी करना, इस सब के लिए तैयार हो सके। हमें इससे बच के रहना चाहिए। This is something which we got to know. सारे देशों को मिलकर कोलैबोरेट करके ऐसे इनिशिएटिव से खुद को प्रोटेक्ट करना चाहिए और ऑथेंटिकेट करना चाहिए, क्योंकि ये जरूर ऑस्ट्रेलिया की मीडिया में बात फैली हुई है, जरूर ऑस्ट्रेलिया की स्पेस सिस्टम नाम की एक डिफेंस कंपनी के द्वारा बताया गया, जिन्होंने मॉनिटर किया पूरे इस डेवलपमेंट को, जिन्होंने साफ बोल दिया कि चाइना के जो सैटेलाइट्स हैं वो ऐसे स्ट्रेटेजिकली पोजीशन हुए थे कि वो दोनों और वॉर एक्सरसाइज को, तलिस्मान सेवर वॉर गेम्स और मालाबार वॉर एक्सरसाइज के ऊपर जासूसी कर सके, जांच कर सके। तो नॉनदलेस हमें ऐसे इनिशिएटिव से, ऐसी चीजों से खुद को बचाना है, बाकी सारे देशों के साथ कोऑपरेट करके। आशा करता हूं the countries are able to protect their national interest from any kind of data gathering, और इसके साथ साथ आपस में क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग एक बेहतर पार्टनरशिप बने। डेफिनेटली ये डेवलपमेंट और ग्रोथ को आपस में बढ़ावा दे और इससे इन चारों देशों को तरक्की करने का मौका मिले। शुक्रिया सेशन को देखने का। आप जरूर मेरे साथ मेरे टेलीग्राम पे कनेक्ट हो सकते हैं, वसु कटारा स्टडी आईक्यू। मेरा Telegram group Vasu Katara study IQ है, do join it. मेरा जो इंस्टाग्राम है वो है vasu.katara, vasu.katara@studyiq.com मेरी ईमेल आईडी। और अगर आप upsc की तैयारी कर रहे हो, प्योर इंग्लिश, प्योर हिंदी और बाइलिंगुअल फॉर्मेट में हमारे कोर्सेज अवेलेबल हैं, जहां पे मैं खुद आपको इकोनॉमिक्स और करंट अफेयर्स पढ़ाने जा रहा हूं। 23 अगस्त शाम 6 बजे 2.5 घंटे डेली क्लास चला करेगी। 23 अगस्त से शुरू हो रही है, 2.5 साल का ये कोर्स रहेगा। Live classes, recorded lectures, books, test series, prelims and mains की प्रीलिम्स और मेंस का क्रैश कोर्स, और जो लोग प्रीलिम्स क्लियर करेंगे उनके लिए मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम मिलेगा। जब भी आप एडमिशन लेना चाहें, मैक्सिमम डिस्काउंट और मेरी पर्सनलाइज्ड गाइडेंस के लिए Vasu live admission discount code use करें। इस सेशन को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Good luck.
studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।